स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel job study Guru ji में। साथियों, आज की इस वीडियो में आप सभी के लिए एक और बड़ी अपडेट है ग्रुप सी भर्ती को लेकर। ग्रुप सी भर्ती को लेकर क्या कुछ बड़ी अपडेट आई है जानने के लिए आप इस वीडियो में बने रहें। जैसा कि आप सभी को पता है कि आपकी ग्रुप सी भर्ती को लेकर हाई कोर्ट के अंदर केस चल रहा है। क्या कुछ मामला है जान लेते हैं, कितने पदों पर भर्तियाँ जो अभी आपकी रुकी हुई है और आज क्या फैसला आ सकता है। तो देखिए, यहाँ पर ग्रुप सी पर सुनवाई आज आयोग की तरफ से सिंगल बेंच के फैसले के खिलाफ दायर अपीलों पर मंगलवार को हाईकोर्ट में सुनवाई होगी। इसमें ग्रुप संख्या छप्पन सत्तावन के पेपर लेने, उसका रिजल्ट फिलहाल घोषित न करने और ग्रुप संख्या छप्पन में इकतालीस सवाल रिपीट होने के मामले शामिल हैं। यानी कि कितने सवाल आपके रिपीट हुए हैं, इकतालीस सवाल रिपीट हुए हैं। ग्रुप संख्या की बात करें तो छप्पन में, ठीक है। यहाँ पर ग्रुप सी के लगभग बत्तीस हज़ार पदों की भर्ती प्रक्रिया फिलहाल रुकी हुई है। सबसे पहले दो ग्रुपों के पेपर हुए थे, मगर अन्य लगभग छः ग्रुप बचे हुए हैं, इकसठ ग्रुप बचे हुए हैं। सिंगल बेंच ने कहा था कि पहले सीटी स्कोर संशोधित किया जाए, उसके बाद भर्ती प्रक्रिया शुरू की जाए। इस फैसले पर आयोग ने अपील दायर की थी। पिछली सुनवाई में 2 सितंबर 2023 को 23 पर प्रोसेसिंग फीस जमा न होने के कारण सुनवाई नहीं हुई थी और अगली सुनवाई की अगर बात करें तो 3 अक्टूबर तय हो गई थी। सभी उम्मीदवारों की नज़र इस सुनवाई पर टिकी हुई है। यानी कि सारा मामला जो है अभी आज जो 3 अक्टूबर है इसमें देखा जाएगा क्या फैसला आता है हाईकोर्ट की तरफ से। अगर फैसला आ जाता है तो जो आपकी ग्रुप सी की जो बत्तीस हज़ार की जो भर्तियाँ जो अभी पेंडिंग है, जो वो अभी होनी है, वो प्रक्रियाएं शुरू होंगी। अगर नहीं आता है फैसला तो hssc का कहना है, भोपाल सिंह खदरी जी का कहना है कि फिर हम अगर फैसला नहीं आता है तो हम ग्रुप डी की भर्ती प्रक्रियाएं पूरी करेंगे, पहले हम ग्रुप डी की भर्ती करेंगे। तो आज देखते हैं भाई किस हक में फैसला जाता है, क्या कुछ होता है। जैसे ही अपडेट आएगी इसी यूट्यूब चैनल पर आपको मिलेगी। उम्मीद करता हूँ ये जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। इस वीडियो को आप लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें। साथियों, आज की इस वीडियो में इतना ही। Thank you. जय हिंद, जय भारत।